मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में कल के बाजार के लेवल्स को डिस्कस करेंगे। क्या कल Nifty, चूंकि कल Nifty की एक्सपायरी है, वीकली एक्सपायरी, तो क्या एक्सपायरी पर Nifty में कल एक बड़ी तेजी दिखेगी? क्या Nifty कल 22,462 520 जैसे लेवल्स दिखेंगे या एक बड़ा ब्रेकडाउन दिखेगा? सभी लेवल्स को समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लें अगर आपको एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी और लर्निंग ग्रुप में जुड़ना है तो। सबसे पहले Nifty के डेली टाइम फ्रेम पे देखेंगे। डेली टाइम फ्रेम पे क्या दिखा? कल जो है Nifty ने 50 डे मूविंग एवरेज के लेवल्स को ब्रेक करा था। ब्रेक तो आज भी करा, लेकिन क्लोजिंग देखेंगे तो 22305.77 50 डे मूविंग एवरेज लेवल है और जो क्लोजिंग रही वो 22,306.75, यानी एक पॉइंट ऊपर 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर की क्लोजिंग रही। कल क्या ये 500 जैसे लेवल्स को टच करेगा या यहाँ से एक ब्रेकडाउन 20,000 के आसपास आते हुए दिखेंगे? कल चूंकि एक्सपायरी है तो बड़ा लेवल एक्सपेक्ट किया जा सकता है। डेली टाइम फ्रेम पे 50 डे मूविंग एवरेज का सपोर्ट है, जहां से अपसाइड एंड डाउनसाइड की प्रोबेबिलिटी दोनों ही तरफ 50% का दिख रहा है। तो अब यहाँ पे 15 मिनट के टाइम फ्रेम के लेवल्स को समझेंगे। सबसे पहली बात, एक चीज जो आपको समझनी होगी, ये जो ब्रेकडाउन हुआ था ये कहाँ से ब्रेकडाउन हुआ था? ये लगभग 800 के आसपास के प्राइस से। यहाँ देखेंगे तो ये 800 के आसपास के प्राइस से ब्रेकडाउन दिखा था। यहाँ देखेंगे तो 800 के आसपास का जो प्राइस है यहाँ से ब्रेकडाउन दिखा और इस ब्रेकडाउन के बाद 50 डे मूविंग एवरेज देखेंगे तो ये रेजिस्टेंस का ही काम किया। आज इसके ऊपर ब्रेकआउट किया और क्लोजिंग भी इसके ऊपर रही है, यानी हायर प्रोबेबिलिटी है ये वाला जो लेवल है वो टच होते हुए दिखे अगर आप टेक्निकली देखते हैं तो। दूसरी बात, यहां देखेंगे ये लेवल पूरा ही कंसोलिडेट है और कंसोलिडेट के बाद ये ब्रेकआउट हुआ, अगेन ये रिटेस्ट करके 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर की क्लोजिंग दी है। तो कल के लिए अगर इस लेवल को ब्रेकआउट करे, ये वाला लेवल जो अर्लियर सपोर्ट था और इस समय रेजिस्टेंस बनेगा, यानी इसके ऊपर का ब्रेकआउट, एक बड़ी रैली जो है वो ट्रेंड होते दिख सकता है। आपके जो भी क्वेश्चन आपके स्टॉक या फिर ऑप्शन पोजीशन के रिगार्डिंग हो वो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछें, बिल्कुल फ्री में आंसर दिया जाएगा। और अभी भी बाजार की लर्निंग अगर आप सीखना चाहते हैं तो हमारा जो क्लास है Market Scientist का, वो क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। क्लास जो है वो हमने टेलीग्राम के थ्रू पिन करा है या फिर WhatsApp मैसेज जो लिंक कमेंट में है वहां से आप पूछ सकते हैं। तो कल के लिए आप याद रखें।
ये पूरा कंसोलिडेट होने वाला है। कौन सा लेवल? 22,280 से लेकर के 22,360, ये पूरा ही कंसोलिडेट जोन है। आप यकीन मानिए कि 22,360 के लेवल को या तो इस जोन में कहीं खुले या इसके ऊपर गैप अप हो। अगर 360 के लेवल टूटे तो पहला 22,400 का टारगेट दिखेगा, दूसरा 22,440 का टारगेट दिखेगा और जो तीसरा लेवल होगा वो बड़ा लेवल होगा, वो 22,520 से 600 तक के पोटेंशियल लेवल दिखेंगे। तो 360 के ऊपर हायर प्रोबेबिलिटी है कॉल के लेवल्स का ही, तो कॉल के लेवल्स को ही मैक्सिमम जो है आप फोकस करेंगे। और बात रही रिवर्सल की, तो पहला रिवर्सल जो है 22,200 से लेकर के 240 के बीच का और दूसरा रिवर्सल 22,100 का, ये दो रिवर्सल। अगर 280 टूटा तो फिर पहला रिवर्सल कहाँ पे 200 के, और ये अगर नहीं सपोर्ट लिया तो एक बड़े क्रैश जैसे ट्रेंड दिखेंगे। सिंपल समझे कि 280 के नीचे पुट की प्रोबेबिलिटी और 360 के ऊपर कॉल की प्रोबेबिलिटी और कॉल के रिट्रेसमेंट के ये दो जोन। अब पुट के लिए देखें, पुट के लिए ये वाला जो लेवल्स है ये 22,280, क्या 22,280, इसके नीचे अगर गैप डाउन ओपनिंग हुई और पहला 15 मिनट सस्टेन किया तो फिर एक बड़े डाउन ट्रेंड देखेंगे, फिर आपको 150 220 के आसपास ही रिवर्सल एक्सपेक्ट किया जा सकता है। 22,280 के नीचे पहला टारगेट 22,240 का आएगा, दूसरा टारगेट जो है 22,190 का आएगा और तीसरा 22,140 से लेकर के 22,080 तक के लेवल्स भी दिखेंगे। और रिवर्सल के लिए पहला लेवल देखेंगे तो 22,400 का आएगा और दूसरा 22,540 टू 80 का आएगा। ये ये वाला लेवल देखेंगे 540 और 80 के बीच का। तो अगर इस जोन में कहीं खुल करके 280 को ब्रेक डाउन किया या इसके नीचे ही खुला तो फिर आप 190 160 जैसे ट्रेंड इजीली एक्सपेक्ट करेंगे। बिल्कुल इस चीज को इग्नोर नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि पोटेंशियली मल्टीपल टाइम ये लेवल से ही ब्रेकडाउन हुआ है, तो इंपॉर्टेंट है 360 के ऊपर का जाना। अगर 360 नहीं गया तो जिस प्रकार से ब्रेकडाउन इस लेवल से हमने देखे वही ब्रेकडाउन अगेन एक्सपेक्ट किया जाएगा। तो अगेन मैं रिपीट करूंगा कि इन बिटवीन इन बिटवीन 22,280 से 22,360 के बीच में ट्रेड नहीं लेंगे। अगर ये जाता है तो 22,400 जैकपॉट बनेगा और 280 जाता है तो 22,300 पुट जैकपॉट बनेगा। ये दोनों लेवल्स के इस लेवल के ब्रेकआउट पर ही ध्यान देंगे।
अब मैं दिखाऊं कि पुट के क्या, सॉरी bank nifty के क्या ट्रेंड होंगे। ये है bank nifty और bank nifty में देखें आखिर डेली टाइम फ्रेम पे क्या दिख रहा है। bank nifty सेवियर सेलिंग, आपको याद हो हमने पहले ही दिन क्या कहे थे कि ये जो ट्रेंड है ये बना है शूटिंग स्टार, ये बना है शूटिंग स्टार, ये कंफर्म किया, अब पोटेंशियली ये वाला सपोर्ट दिखेगा। शायद आपको याद हो 48 वाला, ये वाला जो लेवल था 48,000 के आसपास का। अब यहाँ देखेंगे लगभग लगभग ऊपर के प्राइस से ये ऑलरेडी 2000 पॉइंट, कितना 2000 पॉइंट गिर चुका है। अब ये एक्सपेक्ट कर रहा है यहाँ 50%, हो सकता है यहाँ से रिट्रेसमेंट ले या फिर यहाँ से एक रिट्रेसमेंट ले और फिर ब्रेकडाउन करे। तो प्रोबेबिलिटी दोनों ही कंफ्यूजिंग जैसा दिख रहा है, तो थोड़ा अवेयर होना है और 15 मिनट के चार्ट पे चलना है। <coughs> Same as like that Nifty के अंदर दिख रहा था, ये वाला पहला ब्रेकडाउन हुआ, फॉल्स गैप अप, फिर ब्रेकडाउन, फिर टच करा, फिर ब्रेकडाउन, फिर टच करा, फिर ब्रेकडाउन, फिर यहां से ब्रेकडाउन। अब मिनिमम इस लेवल को जो 50 डे मूविंग एवरेज है इसको ब्रेकआउट करे तभी एक बड़ा रिवर्सल लेंगे, नहीं तो ये जैसा ब्रेकडाउन दिखा वैसा यहां से ब्रेकडाउन दिख सकता है। तो इस चीज को बिल्कुल इग्नोर नहीं करेंगे। थोड़ा पीछे के चार्ट को भी दिखाएं तो यहाँ ये वाला जो लेवल है यही सपोर्ट दिखा। लास्ट टाइम भी देखेंगे तो ये सपोर्ट इसी लेवल के आसपास से दिखा था, अर्लियर ये रेजिस्टेंस था, यहाँ भी ये थोड़ा सपोर्ट बन के एक बड़े लेवल्स को टच करा, अगेन ये सपोर्ट की तरह काम करते दिख रहा है। और चूंकि ये एक ट्रेंड लाइन है, ये यहाँ से एक ट्रेंड लाइन बना दिया है, तो मिनिमम इस ट्रेंड लाइन का ये वाला लेवल का ब्रेकआउट इंपोर्टेंट है। यहाँ देखेंगे ये वाला लेवल का, चूंकि ये एक रेजिस्टेंस के रूप में था, जो यहाँ रेजिस्टेंस बना, breakout, support, trend continue, again ये रेजिस्टेंस जो अर्लियर सपोर्ट था वो रेजिस्टेंस के लिए काम करेगा। तो यहाँ इंपोर्टेंट है, इंपोर्टेंट क्या है कि इस जोन में अगर कहीं खुले, मान लो इस जोन में कहीं भी खुलता है, इसको हाँ, इस जोन में अगर कहीं भी खुले, इस, हाँ, इस जोन में कहीं भी खुले तो इंपोर्टेंट है 250 के लेवल्स के ब्रेकआउट का। कॉल के जितने भी बायर्स हैं वो समझे, या तो कंसोलिडेट खुले या फिर इस लेवल के। मान लीजिए अगर कंसोलिडेट खुलता है तो आपके जो ट्रेड आएंगे वो 22,250 के ऊपर आएगा, जहां पहला टारगेट सॉरी 20, ये तो bank nifty है, 44,250 के ऊपर आएंगे, 44 नहीं 48, जहां पहला टारगेट 48,400। अगर फ्लैट इस जोन में खुले तो इसके ब्रेकआउट पे पहला टारगेट, अगर गैप अप आ जाए तो इस लेवल के ब्रेकआउट पे ट्रेंड इनिशिएट करेंगे, जहां पहला टारगेट 48,620 और दूसरा टारगेट जो है वो 48,780 से लेकर के 900 तक के 48,900 ये वाला जोन जो है 48,780 से 900 तक के एक बड़ा रिवर्सल, क्योंकि यहाँ जो ये ट्रेंड दिख रहा है, ये ट्रेंड अगर 400 के ऊपर गया तो प्रोबेबिलिटी यहाँ तक भी आ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस चीज को आप ध्यान में रखेंगे। 48,400 के ऊपर गया तो बड़े रिवर्सल भी दिखेंगे। ऐसा नहीं कि सर ने कहा कि मैक्सिमम 49,000 तक ही आएगा तो यही आएगा, हो सकता है कि इस लेवल्स को भी टच करे, क्योंकि ये एक बड़े रेंज को ब्रेकआउट कर रहा है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं इस रेंज में कहीं खुला तो 48,250 को ब्रेकआउट करने देंगे, उसके बाद ट्रेंड इनिशिएट करेंगे, जहां पहला टारगेट, फिर रिट्रेस, फिर कंटिन्यू। लेकिन अगर मान लीजिए थोड़ा गैप अप ही खुल गया तो 48,400 को ब्रेकआउट करने देंगे, जो यहाँ पे थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट या फिर 48,000 या यहाँ पे, यहाँ या यहाँ थोड़ा रिट्रेसमेंट और फिर कंटिन्यू करते दिख सकता है। और कॉल के रिवर्सल क्या होंगे, पहला तो 47,800 का रिवर्सल आएगा ये वाला, और दूसरा रिवर्सल अगर इस रिवर्सल को सपोर्ट नहीं किया फिर ये 47,200 वाले रिवर्सल आएंगे। अच्छा, कॉल का तो सर समझा दिए, अब थोड़ा पुट का बताओ कि पुट के ट्रेंड को कैसे लें। पुट के ट्रेंड को पहला ये समझो कि अभी जो ट्रेंड दिख रहा है, <clears throat> ये जो ट्रेंड दिख रहा है अभी भी निगेटिव ही है, और इसका रिवर्सल कहां से कंफर्म होगा, 400 के लेवल से। तो अभी भी तो ट्रेंड निगेटिव ही है। ये निगेटिव कंफर्मेशन तब देगा जब 40 ये कंसोलिडेट जोन को ब्रेकडाउन करे तब। तो 47,820 के नीचे फ्रेश सेलिंग एक्सपेक्ट करेंगे, जहां हमारा पहला टारगेट 47,640 ये वाला छोटा टारगेट आएगा। दूसरा देखेंगे तो 47,420 और तीसरा टारगेट जो है वो 47,300 से लेकर के 47,100 तक का भी दिख। ये कंसोलिडेट जोन में खुले फिर भी या इसके नीचे ही खुले तो ये ट्रेंड कंटिन्यू फिर एक शार्प सेलिंग आते दिख सकता है। इस चीज को बिल्कुल इग्नोर नहीं करेंगे। रिवर्सल कहाँ एक्सपेक्ट करेंगे, पहला रिवर्सल 48,682 800 के बीच में और दूसरा 49,060 से लेकर के 49,200 के बीच में, ये हमारा रिवर्सल होगा। तो I hope कि सिंपल एनालिसिस को आप समझ पाए। अभी भी नहीं समझ पाए तो वीडियो को दोबारा देखें, लेवल्स को मार्क करें और उसके अकॉर्डिंगली ही ट्रेड करेंगे। Thank you.